बांग्लादेश सरकार दो लाख टन चावल और चार लाख टन गेहूँ का आयात करेगी। अंतरिम सरकार के वित्त सलाहकार डॉ। सालेहुद्दीन अहमद की अध्यक्षता में हुई बैठक में आर्थिक मामलों की सलाहकार समिति एसीईए ने सैद्धांतिक रूप से मंजूरी दे दी। आमतौर पर सार्वजनिक खरीद कानून पीपीए 2006 और सार्वजनिक खरीद नियम पीपीआर 2008 के अनुसार सप्लाईकर्ताओं को प्रोडक्ट्स की सप्लाई के लिए 42 दिन का समय दिया जाता है। एसीए की मंजूरी के बाद आयात को जल्दी करने के लिए सप्लाई अवधि को घटाकर 15 दिन कर दिया गया है, ताकि खाद्यान्न की कमी न हो। प्रस्तावित आयात के बारे में वित्त सलाहकार ने संवाददाताओं को बताया कि सरकार ने चावल और गेहूँ का आयात करने की पहल की है, क्योंकि सरकार खाद्य सप्लाई में कमी नहीं देखना चाहती है। खाद्य मंत्रालय द्वारा रखे गए प्रस्ताव के अनुसार सरकार चालू वित्त वर्ष 2024 से 25 में 2 लाख टन चावल और जी दो जी प्रणाली के माध्यम से 4 लाख टन गेहूँ का आयात करेगी। वित्त वर्ष 2024 से 25 में सरकार ने अंतर्राष्ट्रीय स्रोतों से तीन लाख पचास हजार टन और घरेलू स्रोतों से एक दशमलव नौ दो तीन मिलियन टन चावल खरीदने का लक्ष्य रखा है। वित्त वर्ष 2024 से 25 के लिए अंतर्राष्ट्रीय बाजार से 7 लाख टन और घरेलू बाजार से दस हजार टन गेहूँ खरीदने का लक्ष्य भी रखा है। वैसे देखा जाए तो अब भारत में फसल का सीजन है और ऐसे में बताया जा रहा है कि चावल का बफर स्टॉक है, जिससे कीमतों पर असर दिखाई दे सकता है। Bureau report, Market Times TV.